तो गाइस कैसे हैं आप सभी लोग? Welcome back to my channel. आज मैं आपको Mars के बारे में बताऊंगा। Mars सौर मंडल का चौथा ग्रह है और दूसरा सबसे छोटा ग्रह है। इसके सतह पर आयरन ऑक्साइड काफ़ी अधिक मात्रा में है, जिसके कारण इसका रंग गहरा लाल है। अतः इस Red Planet के नाम से भी जाना जाता है। यह खुली आंखों से देखा जा सकता है। इस ग्रह का अपना मैग्नेटिक क्षेत्र नहीं है। यह एक टेरेस्ट्रियल ग्रह जिसका वायुमंडल बहुत पतला है। इस ग्रह के दो चंद्रमा हैं, फोबोस एवं डिमोस। पृथ्वी के दिन के हिसाब से सूर्य की परिक्रमा करने में मंगल 687 दिन लगाता है। गैलीलियो ने अपने टेलीस्कोप के द्वारा इस ग्रह की खोज की थी। मंगल की सतह में बहुत ज़्यादा अवस्था में आयरन सहित खनिज पाए जाते हैं। सतह पर पाए जाने वाले धूल और पत्थरों में भी आयरन काफ़ी मात्रा में विद्यमान रहता है। आयरन के खज खनिजों का ऑक्सीकरण हो जाता है, जिससे वहाँ की मिट्टी लाल है। यहाँ पर ठंडे एवं पतले वायुमंडल होने के कारण तरल जल यहाँ ज़्यादा देर तक स्थिर रह ही नहीं पाता। व्यास में मंगल पृथ्वी का आधा है, लेकिन वहाँ का भूभाग लगभग पृथ्वी का आधा है। इस ग्रह पर सौर मंडल के कुछ बहुत ऊंचे पहाड़ एवं गहरी घाटियाँ मौजूद हैं। ओलंपस मोनो नामक पहाड़ 27 किलोमीटर लंबा है। दूसरी तरफ वेलिस मैरिनस नाम की ये एक घाटी जो 10 किलोमीटर तक गहरी है और 4000 किलोमीटर तक चौड़ा है। इस ग्रह पर सौर मंडल के सबसे विशालतम सक्रिय ज्वालामुखी स्थित है, जिसका नाम ओलंपस मोन्स है। इसका व्यास 600 किलोमीटर है। यह एक ढाल के रूप में विराजमान है, जो बढ़ते हुए लावा के सूख जाने पर बन बने होंगे। यहाँ कोई अन्य सक्रिय ज्वालामुखी भी है। वैज्ञानिक ऐसा मानते हैं कि वेलिस मैरिनस का निर्माण क्रस्ट भाग के खिंचाव और फैलाव से हुआ होगा। इस घाटी के अंदर भी कई घाटी मौजूद है, जो कि सौ किलोमीटर तक फैले हुए हैं। इन घाटियों के सतह पर मौजूद गहरे निशानों को देखकर लगता है जैसे यहाँ कभी पानी मौजूद रहा होगा।
सूर्य से ज़्यादा दूरी होने के कारण मंगल का तापमान पृथ्वी से बहुत कम है। यहाँ का औसतन तापमान माइनस सिक्सटी डिग्री सेल्सियस है। वहाँ के शीतकालीन मौसम के दौरान तापमान माइनस वन ट्वेंटी फाइव सेल्सियस रहता है। यहाँ के वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड गैस प्रधान है एवं पृथ्वी के हिसाब में से सौ गुना कम घना है। शीतकालीन मौसम के दौरान कार्बन डाइऑक्साइड गैस जम जाता है। वहाँ के मिट्टी के एवं अन्य नमूनों के अध्ययन के आधार पर वैज्ञानिकों ने यह कहा है कि मंगल और का वायुमंडल पहले बहुत घना एवं गाढ़ा था, जहाँ जिसके कारण उसके सतह पर पानी के स्रोत थे। यहाँ शीतकाल में कार्बन डाइऑक्साइड सहित बर्फीली बादलों का निर्माण होता है। मंगल ग्रह पर बहुत भयानक धूल भरी आंधियाँ चलती हैं, जो कई महीनों तक विराजमान रहती हैं। तेज हवा के कारण बहुत अधिक मात्रा में धूल उड़ता है, जिसके कारण पूरा वातावरण गर्म हो जाता है। इस ग्रह के बारे में जानने के लिए नासा ने साल 1960 के दशक में यहाँ मिशन भेजना शुरू कर दिया था। इसके इससे पता चला कि मंगल एक बंजर ग्रह है, जैसे कि माना जाता था वहाँ जीवन होने के कोई संकेत नहीं मिले। साल 1971 मरीना मरीनर नाइन मिशन ने मंगल के चक्कर लगाए एवं उसके 80 प्रतिशत भाग का मापीकरण किया। इसने ज्वालामुखियाँ एवं घाटियाँ की भी खोज करी। और ऐसी facts के लिए हमारे चैनल को ज़रूर लाइक कीजिए और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा और इसे शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thanks for watching this video.